Pk Vaidya स्वागत कर रहा हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम सब लोग देखेंगे कि स्मृति पर आधारित जो हम staff nurse examination NIA Jaipur 17/3/2019 को जो एग्ज़ाम हुआ था उसके प्रश्न पत्रों को सॉल्व कर रहे थे। तो आज 20 से आगे के प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करेंगे। आइए आगे के जो है प्रश्नों को सॉल्व करते हैं और फटाफट अगर आप लोग प्रश्न को समझ रहे हैं, जान रहे हैं तो आप लोग प्रश्नों को भी जो है ध्यान से देखें और इसका उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में लिखते जाएं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। है कि गर्भावस्था के किस महीने में गर्भवती के लिए गोक्षुर सिद्ध घृत का सेवन निर्देशित है? तो इसका कौन सा होगा? इसमें विकल्प दिया हुआ है। पहला विकल्प है पाँचवें महीने में, दूसरे में दिया है सातवें महीने में, तीसरे में चौथे महीने में और चौथे में जो है छठवें महीने में दिया गया है। तो आपका विकल्प कौन सा सही होगा? फटाफट कमेंट करते जाइए यदि आप लोगों को पता हुआ है। तो इसका जो है विकल्प नंबर डी सही होगा, यानी कि छठवें महीने में जो है गर्भावस्था में माताओं को दिया जाता है सिद्ध घृत, जो गोक्षुरा जो है सिद्ध घृत बनाया जाता है उसको देने का जो है निर्देश दिया गया है ayurveda के अनुसार। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 22 में क्या बातें आई हैं निकल के। प्रश्न नंबर 22, प्रश्न नंबर 22 में पूछा गया है कि किस महीने में शिशु में अन्नप्राशन शुरू कराते हैं सुश्रुत संहिता के अनुसार। सुश्रुत संहिता के अनुसार किस महीने में जो छोटे बच्चे पैदा होते हैं उनको अन्न ग्रहण कराया जाता है? बताइए फटाफट। आठवें महीने में, नौवें महीने में, छठवें महीने में या ग्यारहवें महीने में? तो कौन सा विकल्प सही होगा मित्रों? फटाफट कमेंट करते जाइए। इसमें आपका छठवें महीने में विकल्प सही होगा, यानी आपका ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न की चर्चा करेंगे, प्रश्न नंबर 23। प्रश्न नंबर 23 में क्या बातें निकल के आई हैं, इसको देखिए फटाफट आप लोग। प्रश्न नंबर 23 में पूछा गया है कि किस दोष द्वारा दुष्ट स्तन्य के कारण क्षीरज पक्व रोग होता है? किस दोष द्वारा दुष्ट स्तन्य के कारण क्षीरज पक्व रोग होता है? वात दोष, त्रिदोष, पित्त दोष, श्लेष्म। कौन सा होगा इसमें विकल्प आप लोग फटाफट बताइए। 23 नंबर प्रश्न का उत्तर क्या सही होगा? इसमें होगा डी, यानी कि श्लेष्म के कारण जो है ये समस्या आपको रोग देखने को मिलती है, तो इसको आप टिक कर दीजिए। प्रश्न नंबर 23 का विकल्प नंबर डी सही होगा।
नेक्स्ट प्रश्न की चर्चा करेंगे, प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर में दिया गया है कि निम्न में से कौन सा मातृज भाव है? दंत, बस्ति, अस्थि, धमनी। दंत, बस्ति, अस्थि, धमनी, कौन सा विकल्प सही होगा? फटाफट बताइए। इसमें होगा आपका बस्ती, ये आपका विकल्प सही होगा, बी नंबर, इसे टिक करिए। नेक्स्ट प्रश्न की बात करेंगे। नेक्स्ट प्रश्न में क्या बातें निकल के आई हैं। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्न में से कौन सा शुद्ध शुद्ध शुक्र का लक्षण नहीं है? अवसादी, स्निग्ध, पिच्छिल और घन। अवसादी, स्निग्ध, पिच्छिल और घन, इसमें आपका ट्वेंटी फाइव का होगा ये, ये होगा ट्वेंटी फाइव का, ये होगा, ये आपका इसमें लक्षण नहीं है। इस बात को आप क्लियर कर लीजिए कि पुष्यनुग चूर्ण का अनुपान है, इसमें या वागु होगा, दुग्ध होगा, उष्ण जल होगा, टांडुलोदक। कौन सा सही होगा फटाफट बताइए आप लोग। ट्वेंटी सिक्स नंबर प्रश्न का उत्तर क्या सही होगा? इसमें होगा डी, टांडुलोदक, टांडुलोदक होगा। आप इसे फटाफट टिक कर लीजिए। इस व्याधि के के विरुद्ध व्याधि क्षमत्व के लिए बीसीजी वैक्सीनेशन किया जाता है। बीसीजी का जो टीका लगाया जाता है वो कौन सी व्याधि के जो है निवारण के लिए लगाया जाता है? फटाफट आप लोग बताइए। तो इसमें दिया गया है विकल्प ब्रूसेला, कालेरा, ट्यूबरक्लोसिस, टाइफाइड। तो इसमें क्या होगा फटाफट आप लोग बताइए। ट्वेंटी सेवन का होगा सी, ट्यूबरक्लोसिस, यानी टीबी जो होता है जिसे आप जानते हैं, इसके लिए जो है बीसीजी का टीकाकरण किया जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे आप टिक करिए। अगर आप लोग कमेंट करते जाएंगे, प्रश्नों के उत्तर देखते जाएंगे तो आपको पता रहेगा कि हमारी तैयारी किस स्तर की है। फटाफट आप लोग कमेंट भी करते जाइए। नंबर ट्वेंटी एट, एपगार स्कोर में निम्न में से किसको बच्चे के निरीक्षण के लिए नहीं रखा गया है? रक्तदाब, बी नंबर त्वचा का वर्ण, सी नाड़ी गति, डी डी में दिया गया है श्वसन प्रयास। तो इसमें कौन सा विकल्प सही होगा आप लोग बताइए। ट्वेंटी एट नंबर प्रश्न में कौन सा विकल्प सही हो जाएगा आप लोग बताते जाएं फटाफट। इसमें होगा ये, यानी कि रक्त दाब। रक्तदाब जो होगा इसे बच्चों के निरीक्षण के लिए नहीं रखा गया है, इसे टिक करिए। भोजन में निम्न में से किस तत्व की कमी के कारण बच्चों में क्वासर रोग होता है?
किस तत्व की कमी के कारण बच्चों में क्वाशर रोग होता है? इसमें विटामिन ए दिया है, iron, protein, vitamin B six twenty nine का प्रश्न नंबर का आपका आंसर कौन सा सही होगा फटाफट बताइए। तो इसमें आपका होगा प्रोटीन। क्या होगा? प्रोटीन, यानी कि विकल्प सी सही हो जाएगा। प्रोटीन की कमी से जो है क्वाशर रोग हो जाता है, इसे टिक कर लीजिए। प्रश्न नंबर थर्टी का प्रश्न का उत्तर देखेंगे। तीस नंबर प्रश्न के उत्तर क्या होंगे? निम्न में से किस रोग को सौ दिन की खांसी का रोग के नाम से जाना जाता है? ट्यूबरकुलोसिस, पर्ट्यूटिस, निमोनिया, डिप्थीरिया। कौन सा विकल्प सही होगा? तीस नंबर प्रश्न का बी होगा, पर्ट्यूटिस। ये आपका विकल्प सही हो जाएगा, इसे टिक कर लीजिए। प्रश्न नंबर थर्टी वन की बात करेंगे, में दिया गया है वत्सनाभ का कौन सा भाग औषधि के रूप में प्रयोग होता है? मूल बीज पत्र पुष्प, मूल बीज पत्र पुष्प। थर्टी वन में क्या होगा? इसमें होगा आपका मूल, यानी कि इसकी जो जड़ होती है वत्सनाभ की, ये औषधि के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसे टिक करिए फटाफट। आप लोग आप लोग कमेंट नहीं करते हैं प्यारे विद्यार्थियों, आप लोग कमेंट करते जाइए। वीडियो बनाता हूँ आप सभी के लिए, आपके भविष्य के लिए बहुत मेहनत से वीडियो बनती है। आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और आप प्रश्नों के उत्तर को भी लिखते जाइए जो आपको प्रश्न पता है, क्योंकि इससे आपको जो है मोटिवेशन मिलेगा कि हमने कितनी तैयारी कर रखी है। थर्टी टू में देखेंगे, प्रदर की चिकित्सा के लिए निम्न में से किसका प्रयोग होता है? प्रदर रोग जो होता है इसकी चिकित्सा के लिए किसका प्रयोग होता है? अर्क, आतसी और अशोक, अजमोद। कौन सा होगा इसमें? थर्टी टू में अशोक हो जाएगा। प्रदर रोग के लिए जिसे लिकोरिया बोला जाता है, श्वेत प्रदर बोला जाता है, इसके लिए अशोक की छाल का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत अच्छी औषधि है। इसकी अशोकारिष्ट सिरप भी आती है, इसको देख लीजिए। प्रश्न नंबर थर्टी थ्री में देखेंगे, थर्टी थ्री में क्या बातें निकल के आई हैं। यष्टि मधु का वीर्य है, यष्टि मधु का वीर्य है, क्या होगा? शीत उष्ण अनु अनुष्ण शीत अति उष्ण क्या होगा? यष्टि मधु का वीर्य है, शीत है कि उष्ण है कि अनुष्ण शीत है अति उष्ण है, क्या होगा? थर्टी थ्री में होगा आपका ए नंबर विकल्प, यानी शीत है। यष्टि मधु का जो वीर्य है ये शीत वीर्य है, यानी ठंडे प्रवृत्ति की है, इसे आप टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर थर्टी फोर की चर्चा करेंगे। पैंतीस नंबर प्रश्न में क्या बातें निकल के आई हैं। पैंतीस नंबर प्रश्न में आया है कि भल्लांतक तेल की मात्रा है, भल्लांतक तेल की मात्रा है थर्टी फोर का ये, यानी कि दस से बीस बूंद, बीस से तीस बूंद, तीस से चालीस बूंद, चालीस से पचास बूंद। कौन सा सही होगा फटाफट आप लोग बताइए। तो इसमें थर्टी फोर में आपका होगा ये, यानी कि दस से बीस बूंदें, दस से बीस बूंदें जो है भल्लांतक तेल की मात्रा जो है प्रयोग किया जाता है। आप लोग टिक कर लीजिए विद्यार्थियों। कपदिका भस्म की औषध की मात्रा कितनी होगी? थर्टी फाइव का दिया है एक से दो मासा, चार से आठ रत्ती, दो से चार रत्ती और दो से चार मासा। तो आप लोग इसे बहुत ध्यान से देखेंगे, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट इसे नोट कर लेंगे आप लोग। ये इम्पोर्टेंट प्रश्न में आएगा, इसमें इम्पोर्टेंट डाल लीजिएगा। इसका आंसर क्या सही होगा थर्टी फाइव का बताइए। इसमें होगा ये नंबर विकल्प एक से दो मासा। बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है, इसको टिक करिए। है कि स्वास्थ्य के लिए श्रेष्ठ शाक है, स्वास्थ्य के लिए श्रेष्ठ शाक है। थर्टी सिक्स में जीवंती जयंती गुड़ुच ससर, तो इसका क्या होगा? थर्टी सिक्स में क्या होगा विद्यार्थियों? इसका होगा जीवंती। क्या होगा? जीवंती। इसके लिए जो है श्रेष्ठ शाक में आएगा, इसको टिक करिए। है जैव अपशिष्ट प्रबंधन के अंतर्गत प्रयोग किए गए बैंडेज के पृथक्करण के लिए किस रंग की थैली का प्रयोग करना चाहिए? इसमें दिया हुआ है ये विकल्प है पीली, बी विकल्प है लाल, सी विकल्प है नीली, डी विकल्प है काली। कौन सा होगा? थर्टी सेवन, थर्टी सेवन का होगा विकल्प नंबर आपका बी सही, यानी कि लाल होगा। इसमें लाल रंग के बैंडेज का प्रयोग किया जाता है पृथक्करण के लिए, इम्पोर्टेंट है, टिक करिए। कि बलगम में एसिड फास्ट बेसिली की जांच किस रोग के निदान के लिए की जाती है? इसमें दिया गया है फेफड़े की tuberculosis, tonsillitis, typhoid, hepatitis B. तो अड़तीस नंबर प्रश्न में आपका होगा विकल्प नंबर ए सही, यानी फेफड़े की ट्यूबरक्लोसिस। फेफड़े की ट्यूबरक्लोसिस जो है इसकी जांच किया जाता है, इसको आप टिक करेंगे।
कि विडाल टेस्ट परीक्षण किस रोग के निदान के लिए करते हैं? विडाल टेस्ट परीक्षण किस रोग के निदान के लिए करते हैं? थर्टी नाइन इसका होगा विकल्प सी सही। क्या होगा? विकल्प सी सही, यानी कि टाइफाइड जो होता है आपका मियादी बुखार, इसके परीक्षण के लिए विडाल टेस्ट किया जाता है, जिसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि आपको बुखार कितने दिनों से है, आपका ब्लड कितना है, आपके हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी है, ये सारी चीज़ें निकल के सामने आ जाती हैं, जिससे आपका विडाल टेस्ट किया जाता है। हर डॉक्टर इसे ही रिकमेंड करता है। प्रश्न नंबर फोर्टी की चर्चा कर लेंगे। फोर्टी नंबर प्रश्न में क्या बातें निकल के आई है, इसमें दिया गया है सीतोपलादी चूर्ण का अनुपान है। ए विकल्प है मधु प्लस अदरक स्वारस, बी है मुठे मुलेठी कात, सी है उष्ण जल और डी दिया गया है मधु प्लस सर। तो इसमें क्या होगा? चालीस में आपका होगा डी नंबर विकल्प सही होगा, इसे टिक करिए। क्या है कि पुनर्नवा मंडूर का अनुपान है, ये है तर्क, बी है घृत, सी है तांडूलोदक, डी है तुलसी पत्र स्वारस। तो इसमें होगा फोर्टी वन में आपका तर्क, ये आपका ए नंबर विकल्प सही होगा, इसे टिक करिए।